चलिए अब आपका एक concept टेस्ट कर लेते हैं इस question में हमें यह explain करना है कि Aluminium concentrated nitric acid के साथ क्यों react नहीं करता है तो वीडियो को आप यहाँ पर pause करिए और दो मिनिट का समय लेकर इस problem का solution खुजने की कोशिस करिए आई हो आपने इस problem का solution ढूण लिया होगा तो चलिए देखते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है हम जानते हैं कि concentrated nitric acid बहुत ही strong oxidizing agent होता है तो जब हम Aluminium को nitric acid से expose करते हैं तो Aluminium के surface पर present Aluminium oxidize होकर Al2O3 की एक protective layer form कर लेते हैं जो कि इसे further nitric acid के attack से बचाते हैं और इसी reason से हम यह कहते हैं कि Aluminium nitric acid के साथ react नहीं करता है I hope आप इस concept को समझ गये होंगे